नमस्कार साथियों, कैसे हो? आशा करता हूँ बढ़िया और प्रसन्न होंगे। चलिए प्रसन्नता के साथ आज हम करेंगे प्रोजेक्ट कार्य गणित विषय का कक्षा सात। पहला प्रश्न है, अपने घर पर समतल पृष्ठ वाली बहुत सी चीज़ें उपलब्ध होती है, उनको लिखना है, उनकी लंबाई चौड़ाई नाप कर क्षेत्रफल निकालना है। जैसे मेज, इसकी लंबाई और चौड़ाई और क्षेत्रफल लंबाई और चौड़ाई का गुणा कर दीजिए तो प्राप्त हो जाएगा। पुस्तक लंबाई और चौड़ाई नाप लीजिए और उसका क्षेत्रफल निकाल दीजिए। मोबाइल लंबाई चौड़ाई और उसका क्षेत्रफल, लंबाई गुणी चौड़ाई आपस में उनका गुणा कर दोगे तो क्षेत्रफल निकल आ जाएगा। माचिस की डिब्बी का क्षेत्रफल। यहाँ पर सभी की लंबाई और चौड़ाई हम सेंटीमीटर में ही नाप रहे हैं और क्षेत्रफल भी सेंटीमीटर में आएगा तो क्षेत्रफल हो जाएगा और वर्ग सेंटीमीटर। अब इनमें पुस्तकों का आकार कई जगह परिवर्तित रहता है, कोई छोटी होती है, बड़ी होती है, आप अपने हिसाब से इसे नाप कर समायोजित कर सकते हैं। अगली है हमारी समतल पृष्ठ वाली वस्तु दरवाज़ा, जो कि काफ़ी लंबा और चौड़ा होता है, जिसका क्षेत्रफल अट्ठारह हज़ार वर्ग सेंटीमीटर आएगा। कंपास, ये भी एक समतल पृष्ठ वाली वस्तु है। बिस्कुट, फिर डस्टर, एलसीडी टीवी और खिड़की, ये कोई समतल पृष्ठ वाली वस्तुएं थी। आप इसके अतिरिक्त भी दूसरी कोई आपको आपके घर पर उपलब्ध है वस्तुएं तो उनका भी नाम लिखकर उनकी लंबाई चौड़ाई निकालकर उनका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। अब इसी सारणी के आधार पर हमें कुछ प्रश्नों के उत्तर देना है। चलिए प्रश्न देख लेते हैं क्या क्या है हमारे समक्ष। हमारा पहला प्रश्न है, किस वस्तु का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो दरवाजे का क्षेत्रफल अट्ठारह हजार वर्ग सेंटीमीटर सबसे अधिक है। दूसरा प्रश्न है, दी गई वस्तुओं में सबसे कम क्षेत्रफल वाली वस्तु का नाम व क्षेत्रफल लिखिए। तो सबसे कम क्षेत्रफल वाली माचिस की डिब्बी है, जिसका क्षेत्रफल पंद्रह वर्ग सेंटीमीटर है। दरवाजे का क्षेत्रफल पुस्तक के क्षेत्रफल से कितना अधिक है? तो दरवाजे का क्षेत्रफल है हमारा अट्ठारह हजार में से तीन सौ वर्ग सेंटीमीटर घटाएंगे तो सत्रह हजार सात सौ वर्ग सेंटीमीटर आएगा। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक क्षेत्रफल और सबसे कम क्षेत्रफल में कितना अंतर है? तो भैया अट्ठारह हजार में से पंद्रह वर्ग सेंटीमीटर घटा दीजिए, आएगा सत्रह हजार नौ सौ पिचासी। अब सारणी से क्षेत्रफल को आरोही क्रम में लिखना है, यानी बढ़ते हुए क्रम में, सबसे छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर सबसे बड़ा। इस प्रकार सभी के क्षेत्रफल को एक सारणी के रूप में लिख दीजिए। यह थे हमारे पांच प्रश्नों के हल। आराम से इन्हें देखिए और समझिए। कुछ चीज़ें आप अपने हिसाब से भी इसमें जोड़ सकते हैं। जो वस्तुएं आपके घर पर उपलब्ध है आप उनको इसमें सम्मिलित कर सकते हैं।
इन सभी प्रश्नों का उत्तर हमारी सारणी में दिए गए उत्तरों के आधार पर ही हमने दिया। आशा करता हूँ यह प्रश्न आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इस प्रश्न में हमें हमारे परिवार के सदस्यों या रिश्तेदारों या पड़ोसियों के नाम लिखना है, रिश्ता लिखना है और उनकी जन्म दिनांक को हमें लिखना है। तो आप अपने परिवार के सदस्य जो भी है, माता पिता, भाई, दादाजी, परदादाजी, दादी, सभी की आयु लिखिए और उनसे संबंध लिखिए। यदि घर के सदस्य कम हैं तो अपने पड़ोसियों के नाम लिखिए, उनकी जन्म दिनांक लिखिए, अपने रिश्तेदारों के नाम लिखिए, उनकी जन्म दिनांक लिखिए। इस प्रकार हमारी सारणी हमें प्राप्त हो जाएगी।
कुल मिला के 20 सदस्यों के हमें नाम लिखना है, उनसे संबंध यानी रिश्ता लिखना है और उनकी जन्म दिनांक लिखना है। फर्स्ट प्राथमिकता अपने घर को दीजिए, सभी घर के सदस्यों के नाम लिखिए। फिर यदि आपके रिश्तेदार हैं तो उनके नाम लिखिए। फिर यदि ज़रूरत पड़े तो पड़ोसियों के नाम लिख दीजिए और उनकी जन्म दिनांक लिख दीजिए। और इस प्रकार से हमें हमारी सारणी प्राप्त हो जाएगी और इसी सारणी के आधार पर हमें कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। इसी सारणी में से हम उन प्रश्नों के उत्तर आसानी से दे सकते हैं। चलिए सारणी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर देख लेते हैं। परिवार में सबसे बड़े सदस्य की आयु कितनी है? तो परिवार में सबसे बड़े सदस्य की आयु 80 वर्ष है। किन किन सदस्यों का जन्म समान माह में हुआ? जिन का भी जन्म समान माह में हुआ है आप उनके नाम लिख दीजिए। तीसरा प्रश्न है, परिवार के कितने सदस्यों को मत देने का अधिकार है? यानी ऐसे परिवार के सदस्य जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक है उनकी संख्या लिख दीजिए। चौथा प्रश्न है, परिवार में सबसे छोटे सदस्य की आयु कितनी है? तो सबसे छोटे सदस्य की आयु 5 वर्ष है। पांचवा प्रश्न है, सबसे बड़े सदस्य व सबसे छोटे सदस्य की आयु में कितना अंतर है? यानी सबसे बड़ा सदस्य था 80 वर्ष का और सबसे छोटा सदस्य हमारे 5 वर्ष का, यानी 80 में से 5 गए तो कितने बचे? 75, यानी अंतर कितना आएगा? 75 का। अगला प्रश्न है, मार्च 2021 को आप अपनी आयु की गणना कीजिए। तो मार्च 2021 के अनुसार आप अपनी आयु की गणना कर लीजिए कि आप कितने वर्ष के थे, 13 वर्ष के थे कि 12 वर्ष के थे, आप देख लीजिए। यह थे 5 प्रश्नों के उत्तर जो कि हमने सारणी में से देखकर लिखे। सिर्फ पांचवा प्रश्न आपको अपने मन से करना है, आपको इसमें आपकी आयु की गणना करनी है। और तीसरे प्रश्न में परिवार के कितने सदस्य मत दे सकते हैं उनकी आपको संख्या लिखनी है, पड़ोसी और रिश्तेदारों की नहीं, सिर्फ परिवार के कितने सदस्य जो वोट दे सकते हैं, ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है, कितने सदस्य की आयु 25 वर्ष से अधिक है? तो हमारे 16 सदस्य ऐसे हैं जिनकी आयु 25 वर्ष से अधिक है। कितने सदस्यों की आयु 60 वर्ष से अधिक है? तो हमारे सिर्फ दो सदस्य ही ऐसे हैं जिनकी आयु 60 वर्ष से अधिक है। कितने सदस्य 18 वर्ष की आयु से कम है? तो चार सदस्य ही हमारे 18 वर्ष से कम हैं। और आखिरी का प्रश्न है, सभी सदस्यों की आयु बढ़ते हुए क्रम में लिखना, यानी सबसे पहले सबसे छोटी आयु, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी और अंत में सबसे बड़ी आयु लिखना है। यह था हमारा गणित विषय का प्रोजेक्ट कार्य। यह सिर्फ आपके मार्गदर्शन के लिए था। आप प्रयास कीजिए आपके मन से करने का। आशा करता हूँ आपको प्रोजेक्ट कार्य समझ में आया होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। अगले वीडियो तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।